साथियों, ये स्टेट हाईवे रोड है जो पल्लू से अर्जनसर की ओर जाता है। इसी के ऊपर जो है मैं आपको दिखा रहा हूँ 40 बीघा ज़मीन, जिसका ढाई बीघे का फ्रंट लगता है इस स्टेट हाईवे से। और अब हम इस ज़मीन के अंदर हैं। ये रास्ता जो है वो कटान का है जो आगे खेतों में चला जाता है, इसको आप रोक भी नहीं सकते। हाँ, ये रास्ता जो है उनके लिए नहीं है, फिर भी कटान के रास्ते के ऊपर जो ज़मीनें होती हैं उनमें स्टेट गवर्नमेंट का ये रूल है कि आप उनको भी रोक नहीं पाएंगे। तो बीच के अंदर रास्ता, राइट और लेफ्ट में फिर आपकी ये ज़मीन पड़ जाती है। और ये देखिए सामने जो आपको एक खंबा दिखाई दे रहा है, वहाँ तक इसकी राइट वाली सीमा चली गई पीछे, फिर आगे खंबा, और फिर जो आपको काली काली दूर तक सीमा दिख रही है, ये सारी सीमा के अंदर जो है 40 बीघा ज़मीन है। और ये आपकी पूर्व साइड, ये सामने जो रास्ता गया ये दक्षिण साइड, और ये जो है राइट में आपकी पश्चिम साइड हो जाती है। राइट में पश्चिम, सामने दक्षिण और लेफ्ट में जो है इस रास्ते के पड़ जाती है पूर्व। और ये जो रोड है ये उत्तर दिशा में पल्लू से अर्जनसर जाने वाला स्टेट हाईवे है। तो साथियों, 40 बीघा ज़मीन है, बिल्कुल प्लेन आपको दिखाई दे रही है। थोड़ा बहुत ऊंचा नीचा अगर है तो उसको आप सीधा कर सकते हैं। और अगर मैं बात करूं इसके साइज़ की, तो यहाँ एक बीघा एक सौ पैंसठ इंटू एक सौ पैंसठ का होता है। एक बीघे में 3025 गज होते हैं। एक बीघे में 20 बिस्वा होता है। ये अपना जो ज़िला है वो बीकानेर है, तहसील महाजन और लूणकरणसर पड़ती है। अर्जनसर से इसकी दूरी जो है वो 4-5 किलोमीटर के करीब है। इसके साथ से ही थोड़ी दूरी पर भारतमाला रोड जा रहा है, वहां से आप उतर के शीघ्र इस ज़मीन पर पहुंच जाते हैं। तो एन एच बासठ चार किलोमीटर इस ज़मीन के पश्चिम में पड़ता है, 4-5 किलोमीटर, और पूर्व में भारतमाला रोड भी 4-5 किलोमीटर दूर पड़ जाता है। जो लोग पंजाब से आते हैं, अमृतसर वाले भारतमाला पर चढ़कर गुजरात की ओर जो जाता है, उसका एग्जिट जो है पूर्व में 5 किलोमीटर के करीब पड़ जाता है। तो बहुत अच्छी कनेक्टिविटी दोनों तरफ से, भारतमाला की ओर नेशनल हाईवे की, स्टेट हाईवे पर ये रोड है। और इसके अंदर पानी ठीक है, सवा नंबर का पानी है। मूंगफली और चने की तो मैं गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन और सारी फसलें इसमें होती हैं। इसी के नज़दीक आगे खजूर का बाग भी लगा हुआ है, अंजीर के बाग भी यहाँ पर हैं, बेरी के बाग भी यहाँ पर हैं। और कीमत की मैं बात करूँ तो साढ़े चार लाख रुपए इसकी कीमत है। साढ़े चार लाख रुपए में अगर आपको स्टेट हाईवे की ज़मीन मिल रही है तो मेरे हिसाब से आपको मौका नहीं चूकना चाहिए। यही ज़मीनें जो हैं कुछ ही समय बाद, छः महीने बाद आपको पाँच लाख में भी नहीं मिलने वाली। बहुत सी पार्टियां बाहर से अब आ रही हैं और ज़मीन लेना हर किसी का एक मोटिव बन गया है कि हम जैसे तैसे करके जो मिल जाए, और कुछ लोग तो कहते हैं भाई जैसी भी मिल जाए वैसी भी भूमि के टुकड़े आप ले लो, क्योंकि आगे इनकी कीमत जो है आसमान छूने लगेंगी। ये कुछ ऐसा भाग है जो ओपन का है, भारत के किसी भी राज्य का व्यक्ति यहाँ ज़मीन ले सकता है और ये उसके नाम हो जाती है। खसरे वाली ज़मीनें ही आपको नाम होंगी। और कुछ ज़मीनें हमारे पास ऐसी भी हैं जिसमें नहर का पानी है, कमांड में आ गई लेकिन फिर भी वो खसरे में पड़ी हैं, तो वो भी अभी नाम हो सकती हैं। आगे जैसे ही राजस्व उनका एकत्रित किया जाएगा गवर्नमेंट के द्वारा, तो फिर उनके ऊपर लेवल लग जाएगा, फिर बाहर वालों को वो नाम नहीं होंगी। गंगानगर में आप नहीं ले सकते ज़मीनें बाहर वाले, लेकिन सूरतगढ़ तहसील की ले सकते हैं। ऐसे ही हनुमानगढ़ की नहीं ले सकते, लेकिन हनुमानगढ़ की जो पल्लू तहसील है उसमें ज़मीनें ओपन हैं। तो पूरे राजस्थान में ऐसा नहीं है, सिर्फ ये अनकमांड ज़मीनें ही जो है दूसरे राज्य के लोगों के नाम हो जाती हैं। और बहुत अच्छी जगह, बहुत अच्छी जो है इनमें से इनकम आती है। अगर आप ट्यूबवेल लगा देते हैं तो आप 10 से 12 या 15 हज़ार के करीब इसका ठेका दे सकते हैं दूसरे को, आप अपनी बागवानी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जिनके पास में पैसा है वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ज़मीन आपने कहीं भी ले ली और कैसी भी ले ली, उसका रेट कभी कम नहीं होता। हाँ, रेट का जो ग्रोथ है, बढ़ने का जो स्लैब है, वो थोड़ा धीमे धीमे अवश्य जाता है, ये मैं मानता हूँ। इस एरिया में बहुत सी हमारे पास में ज़मीनें हैं, मूंगफली वाले पानी की भी अच्छी ज़मीनें हैं। बीकानेर तक हम जो है जो ज़मीन का काम कर रहे हैं, और बीकानेर से डूंगरगढ़ साइड की कई बार हमसे बात करते हैं, उस साइड पानी अच्छा है मूंगफली वाला, लेकिन वो 1200 के करीब चला गया है, तो वहाँ थोड़ा सा प्रॉब्लम है। यहाँ 250 से 300 के ऊपर आपको पानी मिल जाता है, बहुत अच्छा पानी यहाँ का है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन हर शर्त जो है वो पूरी फिट नहीं बैठ पाती। और अगर आप सारी शर्तें देखते हैं कि पानी भी जो है टॉप हो और हाईवे का भी फ्रंट हो, तो ऐसी ज़मीनें आपको 12 लाख रुपए से नीचे नहीं मिलेंगी। 10, 12, 13, 15, तो वो ज़मीनें भी अपने पास में हैं जिनके पीछे नहर है, आगे रोड है, तो जैसी ज़मीन वैसा उसका रेट, वैसी उसकी क्वालिटी। पल्लू से लेकर के जब आप राजियासर की ओर चलते हैं, उदासर, सांवलसर और फिर आगे सिंगरासर, बछरारा, देईदासपुरा, यहाँ भी आपको ज़मीनें जो है देहात में रोड के ऊपर भी और अंदर भी दिलवा देते हैं। ये जो आपका अर्जनसर है उसके चार पाँच सात किलोमीटर का जो दायरा है जिसमें आप जब ज़मीन ले लेते हो तो वो ग्रोथ करती है। अर्थात आपको हर तरीके से खेती करने वाली ज़मीनें अलग तरीके से और ले बेचने वाली ज़मीनें अलग तरीके से हम बता करके दिलवा देते हैं। किसी भी प्रकार की आपको यहाँ सामना समस्या का नहीं करने देते। पहले आप ज़मीनें देखो, रेट सेट करो, उसके बाद में एक एक इंच की तस्दीक करवा दी जाएगी। इसमें कोई दो राय नहीं, कोई छल कपट आपके साथ नहीं होने वाला। बिल्कुल खरा सोना, खरा काम जो है वो अपनी पहचान है। और चीज़ें जब हम आधिकारिक तौर से देखते हैं तो सारी चीज़ें मिल ही जाती हैं। और पड़ोसियों से भी जो है आपको चाय पिलवा सकते हैं, गांव में सरपंच के पास भी लेके चल सकते हैं। मतलब जहां जब कहोगे वैसी तस्दीक करवा करके आपको पूरी तरह बयाने पर कब्जा दिलवा करके आपको सेटिस्फाई करते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जिन्होंने कर रखा है उनका आभार व्यक्त करता हूं। जय हिंद, जय।